नमस्कार। भौतिक भूगोल की इस कक्षा में बीए भाग प्रथम के सभी विद्यार्थियों का पुनः स्वागत। मैं डॉक्टर हेमंत मंगल, सह आचार्य भूगोल, राजकीय लोहिया महाविद्यालय चूरू। पिछले वीडियो में हम बात, बात कर रहे थे प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत द्वारा किस प्रकार महाद्वीपों और महासागरीय बेसिन का निर्माण हुआ। हमने उस सिद्धांत में ये पाया कि दृढ़ भूखंड जिनकी मोटाई 30 से 100 किलोमीटर होती है, उन्हें प्लेट कहा जाता है। ये प्लेटें मूवमेंट करती रहती है। इनकी छह प्रमुख प्लेटें हैं, करीब 20 गौण प्लेटें हैं। तो हमने ये जाना था छह तो प्रमुख प्लेटें थी। मेरी नाम रिपीट कर देता हूँ दोबारा से। American plate, African plate, Indian plate, Eurasian plate, Antarctica plate और प्रशांत महासागरीय प्लेट। उसके अलावा 20 गौण प्लेटें थी। Nubian, Nazca, Iranian, Burmanian, Caribbean, Bismarck, Philippine इत्यादि। हमें छह प्रमुख प्लेटों के नाम और चार पाँच गौण प्लेटों के नाम याद रहने चाहिए। मैंने मानचित्र में प्रमुख प्लेटों को भी दर्शाया है और इसमें हमने गौण प्लेटों को दर्शाया है। धीरे धीरे इस दिशा में शोध चल रहा था और जानकारी मिली। मॉर्गन ने बताया था छह प्रमुख प्लेटें, बाद में आयलर नामक विद्वान ने यह प्रमाणित किया कि ये प्लेटें एक निर्धारित वृत्ताकार मार्ग में निरंतर अपने अक्ष पर घूमती रहती है, अर्थात ये प्लेटें एक निर्धारित पक्ष पर, अक्ष पर निरंतर घूमती है। चूँकि ये प्लेटें एक निर्धारित वृत्ताकार मार्ग पर घूमती हैं, तो इस दौरान दो विभिन्न प्लेटों के किनारे आपस में कई बार एक दूसरे के नज़दीक भी आते हैं, कई बार दूर भी जाते हैं। तो आयलर ने न सिर्फ घूर्णन की प्रक्रिया को प्रभावित किया, वरन यह भी प्रमाणित किया कि घूर्णन के कारण इनके किनारे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अब प्रश्न ये आता है वैगनर का सिद्धांत आया था तो हमने उसकी आलोचना की थी बल के संदर्भ में कि विस्थापन किस बल के आधार पर हुआ। विभिन्न आधुनिक सिद्धांतों में इसका उल्लेख किया गया है कि भाई ये प्लेटें किस बल के कारण घूम रही है। कई बार ये सवाल आ जाता है, प्रतियोगी परीक्षाओं में भी आता है और ऐसी विश्वविद्यालय परीक्षाओं में जिनमें आपसे लघु उत्तरात्मक सवाल पूछा गया। आपको विदित ही है, जैसे जैसे हम पृथ्वी में गहराई में जाते हैं, विभिन्न प्रकार के तत्व, विशेषकर रेडियो एक्टिव तत्वों की मात्रा बढ़ती जाती है। हमें पता है ये रेडियो एक्टिव तत्व निरंतर ऊर्जा का उत्सर्जन करते रहते हैं। यह ऊर्जा निरंतर इकट्ठी होती रहती है। तो वैज्ञानिकों ने अनुमान निकाला है और यह प्रमाणित करने का प्रयास किया है कि एक निश्चित स्थिति के बाद जब ऊर्जा बहुत बड़ी या ज़्यादा मात्रा में एकत्र हो जाती है, उसके पश्चात विभिन्न प्रकार की तरंगें उत्पन्न होती है, विशेषकर संवहन तरंगें। ये संवहन तरंगें हर प्लेट के नीचे एक वृत्ताकार मार्ग में घूमती है। तो वस्तुतः इन प्लेटों का मूवमेंट इन संवहन तरंगों के आधार पर ही होता है। इन संवहन तरंगों के बारे में विशेष जानकारी हम जब पर्वत निर्माण के विभिन्न सिद्धांत समझेंगे, विशेषकर होम्स का तरंग संवहन सिद्धांत, तब हम इनके बारे में विशेष रूप से जानेंगे। वस्तुतः ये संवहन तरंगें ही इन प्लेटों के घूर्णन की जिम्मेवार है। अब होता क्या है, निरंतर घूर्णन के कारण इनके किनारे एक दूसरे के पास भी आते हैं और दूर भी जाते हैं। ये तीन प्रकार के किनारे हैं। रचनात्मक किनारा, जिसे हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव मार्जिन। दूसरा किनारा विनाशात्मक किनारा, जिसे हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव मार्जिन। तीसरा किनारा संरक्षी किनारा। अब हम तीनों किनारों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले रचनात्मक किनारा या कंस्ट्रक्टिव मार्जिन। जब दो विभिन्न प्लेटें अपने अक्ष पर घूर्णन करते हुए दो विभिन्न दिशाओं से एक दूसरे से विपरीत की तरफ गमन करती है, अर्थात दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जाती है, तो ऐसे किनारे को विनाशात्मक, सॉरी माफी चाहूँगा, रचनात्मक या कंस्ट्रक्टिव किनारे के नाम से जाना जाता है। होता क्या है, दो विभिन्न प्लेटों के दो किनारे एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, तो दूर जाने के कारण तब तो मैग्मा ऊपर आता है, ठंडा होता है, उससे नई क्रस्ट का निर्माण होता है। इसकी पुष्टि हम आंध्र महासागर की जो मध्य अटलांटिक कटक है, जो लगभग 4500 किलोमीटर लंबी है और पूरे आंध्र महासागर में सिग्मोइड आकार में विस्तारित है। साथ ही अन्य महासागरों में भी अलग अलग जगह अलग अलग लंबाई की कटकें यह प्रमाणित करती है कि इनके सहारे नई रचना का निर्माण हो रहा है या नई क्रस्ट का निर्माण हो रहा है। क्योंकि इन किनारों के सहारे तब तो मैग्मा ऊपर आता है, नई क्रस्ट बनती है, नई रचना होती है, इसलिए हम इसे रचनात्मक किनारे के नाम से जाना जा, जानते हैं। क्योंकि इस प्रक्रिया में दोनों किनारे एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, विपरीत गमन कर रहे हैं और नई रचना हो रही है। अब यहाँ पर याद रखिएगा, प्लेटें दो प्रकार की होती है, महासागरीय प्लेटें और महाद्वीपीय प्लेटें। दोनों प्लेटें महाद्वीपीय भी हो सकती हैं, दोनों प्लेटें महासागरीय प्लेट भी हो सकती हैं, और एक प्लेट महाद्वीपीय और एक प्लेट महासागरीय भी हो सकती है। उदाहरण के रूप में देखिए, प्रशांत महासागरीय प्लेट और अमेरिकन प्लेट के दूर जाने के कारण, माफी चाहूंगा मैं गलत उदाहरण दे गया, दो प्लेटें जब अमेरिकी प्लेट और अफ्रीकन प्लेट एक दूसरे से दूर जा रही हैं तो क्या हो रहा है, मध्य अटलांटिक कटक का निर्माण हो रहा है। ये रचनात्मक किनारा है। दोनों प्लेटें कौन सी है? महासागरीय महाद्वीपीय प्लेटें। ऐसे ही एक प्लेट महाद्वीपीय हो सकती है, एक प्लेट महासागरीय होती है। सारांश में जब प्लेटें एक दूसरे से विपरीत जाएं, नई रचना का निर्माण हो, उन्हें हम बोलते हैं रचनात्मक किनारा। इस चित्र की सहायता से, इस चित्र की सहायता से आप देखिए दोनों प्लेटें एक दूसरे से विपरीत जा रही हैं। लगभग सभी महासागरों में जहां प्लेटों का विपरीत विलगाव हुआ है वहां महाद्वीपीय कटक का निर्माण हुआ है। लेकिन आंध्र महासागर में निर्मित अंतः महासागरीय कटक या आंध्र महासागरीय कटक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, जो कि सिग्मोइड लंबे एस आकार में है और पूरे आंध्र महासागर में विस्तारित है, जो इस चित्र के साथ साथ देखिए पूरे आंध्र महासागर में विस्तारित है। यह प्रमाणित भी कर रहा है कि दो भाग एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, यह प्रमाणित कर रहा है विस्थापन को, यह प्रमाणित कर रहा है समुद्र नितल प्रसरण को।
नंबर दो, डिस्ट्रक्टिव मार्जिन्स या विनाशात्मक प्लेट किनारा। इस प्रकार के प्लेट किनारों में दो विपरीत दिशा से प्लेटों के किनारे एक दूसरे की तरफ़ आते हैं। जब एक निश्चित स्थिति के बाद दोनों एक दूसरे के पास आते हैं तो दोनों प्लेटें चूँकि अलग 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 घनत्व की हो सकती हैं या समान घनत्व की हो सकती हैं। दोनों प्लेटें महासागरीय भी हो सकती हैं, दोनों महाद्वीपीय और महासागरीय भी हो सकती हैं। जब वे आपस में टकराती हैं तो जो पदार्थ, जो प्लेट का पदार्थ अधिक घनत्व का है, वह कम घनत्व वाले पदार्थ के नीचे क्षेपित होकर, वलित होकर, मुड़कर और नई पर्वत श्रृंखला का निर्माण करता है। यदि हम रॉकीज और एंडीज पर्वत क्रमों को समझें तो रॉकीज और एंडीज पर्वत क्रम में क्या है? अमेरिकन प्लेट और प्रशांत महासागरीय प्लेट आपस में टकरा रही हैं। फलतः अमेरिकन प्लेट नीचे मुड़ी, क्षेपित हुई और क्रमशः रॉकीज और एंडीज पर्वतों का निर्माण हुआ। मित्रों, इसमें अपवाद भी है। अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है प्रतियोगी परीक्षाओं में कि यदि रॉकीज और एंडीज विनाशात्मक किनारों का परिणाम है तो किस प्रकार हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ? तो कुछ अपवाद भी हैं जिनके बारे में हम पर्वत निर्माण के समय विस्तार से समझेंगे और पढ़ेंगे। इन दोनों चित्रों में मैंने दर्शाने का प्रयास किया है किस प्रकार दोनों प्लेटें एक दूसरे के पास आ रही है। दोनों आमने सामने भी आ सकती हैं और अगल बगल में भी आ सकती है। एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे क्षेपित हो जाएगी, वलित होगी, फलते पर्वत निर्माण की प्रक्रिया होगी। उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका का उदाहरण मैंने आपको दे दिया, जिससे रॉकीज और एंडीज का निर्माण हुआ। तीसरा किनारा है संरक्षित किनारा। इन किनारों को हम रूपांतरित भ्रंश सीमा के नाम से भी जानते हैं। कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में ये सवाल आता है कि what you mean by transform fault, रूपांतरित भ्रंश। ये वो किनारे हैं जिनमें दो प्लेट किनारे एक दूसरे के नज़दीक तो आते हैं, लेकिन वो इतना नज़दीक नहीं आते कि उनमें आपस में टकराव हो जाए, बल्कि वो एक दूसरे के इतना नज़दीक आके सिर्फ अगल बगल में सरकते हैं, उनमें किसी प्रकार का क्लैश नहीं होता। ऐसे किनारे को हम संरक्षित किनारे के नाम से जानते हैं। इस प्रकार की किनारों में जब दोनों प्लेट किनारे नज़दीक तो आए, लेकिन उनमें किसी प्रकार का कोलास नहीं हुआ, वहाँ पर रूपांतरित भ्रंश का निर्माण होता है।
ब्लैक माउंटेन इस रूपांतरित भ्रंश का या भ्रंश पर्वत का उदाहरण है। इसमें दोनों किनारे एक दूसरे के नज़दीक आते हैं, लेकिन किसी प्रकार का क्लैश नहीं होता। इसलिए इन किनारों को हम संरक्षित किनारे के नाम से जानते हैं। ये मैंने डायग्राम से बताया। अब हम बात करते हैं अंतिम चीज, क्या प्लेट विवर्तनिकी पर्वत, महाद्वीप और महासागरीय निर्माण को समझाने में सक्षम रही? तो पर्वत निर्माण तो एक अलग बिंदु है जिसका हम डिटेल में अध्ययन करेंगे, लेकिन महाद्वीपीय और महासागरीय बेसिन्स के निर्माण के संदर्भ में PLATETECTONIC सिद्धांत बिल्कुल सही प्रतीत होता है। कुछ अपवाद छोड़ दें तो यह सिद्धांत अक्षरशः इसकी व्याख्या करता है, क्योंकि इसके पक्ष में तीन प्रमुख वैज्ञानिक प्रमाण हैं। नंबर वन, पूरा चुंबकत्व का प्रमाण, जिसे हमने नाम दिया पैलियोमैग्नेटिज्म। नंबर दो, सागर नितल का प्रसरण, सी फ्लोर स्लाइडिंग। और तीसरा, प्लेट मूवमेंट, जो भी प्रमाणित हो रहा है। तो महाद्वीप और महासागरों की रचना में, उनके निर्माण विधि में PLATETECTONIC सिद्धांत एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है, जिसमें William Hess, Morgan, Euler, Tuzo Wilson आदि विद्वानों का महत्वपूर्ण योगदान है। यह एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है। विश्वविद्यालय परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे संबंधित कई सवाल निश्चित रूप से पूछे जाते हैं। ये वस्तुतः ऐसा टॉपिक है जिनमें अति लघुत्तरात्मक, लघुत्तरात्मक और निबंधात्मक सभी प्रकार के प्रश्न बनते हैं। तो आप इसका अध्ययन इसी हिसाब से करें और याद रखिएगा, PHYSICAL GEOGRAPHY में न सिर्फ लिखना, साथ ही डायग्राम द्वारा, चित्र द्वारा या आलेख द्वारा भी, आरेख द्वारा भी इसको आपको प्रदर्शित करना है, तो आपको अधिकाधिक अंक की प्राप्ति होगी। धन्यवाद। एक बार पुनः आप सबसे निवेदन, कोरोना के केस तेजी से भारत और राजस्थान और हमारे जिले चूरू में बढ़ रहे हैं। जब तक कोई वैक्सीन नहीं आ जाती, इससे बचाव ही इसका उपाय है या इसका इलाज है। तो कृपया न सिर्फ आप स्वयं नियमित रूप से मास्क पहने, हाथों को धोते रहें, सैनिटाइज करते रहें, साथ ही औरों को भी इसके लिए जागृत करें। धन्यवाद।